दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Fantasy Factor में। और इस वीडियो में बात करेंगे हम लोग यहाँ पे श्रीलंका वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो पहला टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाएगा, इसकी हम लोग यहाँ पे काफ़ी डीपली बात करने वाले हैं। यहाँ फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे सबसे पहले दोनों टीमों को आपस में कंपेयर करेंगे कि यहाँ पे कौन सी टीम के कितने विन करने के चांस है और आपको किस टीम से कितने प्लेयर अपनी फैंटेसी टीम में पिक करने हैं। इसके अलावा यहाँ पे पिच को हम लोग यहाँ पे काफ़ी डीपली यहाँ पे समझेंगे कि पिच में फ्रेंड्स यहाँ पे किस तरीके का स्कोर यहाँ पे बन सकता है, क्योंकि पिच भी आपको पता काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे मैटर करने वाला है। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको पता है जैसे कि पहला टी ट्वेंटी मुकाबला है, ठीक है, तो बहुत सारे प्लेयर आपको ऐसे मिलेंगे जो थोड़ा सा अंडररेटेड है। जैसे मैं आपको यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में एक प्लेयर यहाँ पे दिखाता हूँ, एरोन फिंच, जो कि टीम के कैप्टन भी। सिलेक्शन इनका सिर्फ 27% है, लेकिन इनका हेड टू हेड जो रिकॉर्ड है ना यहाँ पे श्रीलंका के सामने, वो भी अगर आप लोग देखोगे और जो इनका टी ट्वेंटी का एवरेज बैटिंग है ना, वो भी अगर आप लोग देखोगे तो आप लोग एकदम शॉक्ड हो जाओगे, ठीक है। इसके अलावा आपको बैटिंग और बॉलिंग सेक्शन में भी आपको कुछ ऐसे प्लेयर मिलेंगे जिनका सिलेक्शन आपको बहुत ही कम मिलेगा, लेकिन वो आप लोग के लिए इस मैच के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले। स्मॉल लीग में तो आप लोग उनको पिक करके क्लीन स्वीप करोगे ही करोगे, लेकिन ग्रैंड लीग के ऊपर भी ना आप लोग बहुत अच्छी आप लोग रैंक ला सकते हो, ठीक है। तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक जरूर से वॉच करना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लास्ट में जाके एक लाइक आप लोग वीडियो को जरूर से कर देना। यहाँ पे फ्रेंड्स हम लोग कुछ ग्रैंड लीग के जो कॉम्बिनेशन है उनको भी यहाँ पे देखेंगे। स्मॉल लीग का तो बेस्ट कॉम्बिनेशन आपको मिलेगा ही मिलेगा, प्लस ग्रैंड लीग के भी कुछ कॉम्बिनेशन हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए सिंपली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम लोग बात करेंगे कमाल के फैंटेसी ऐप के बारे में, जिस ऐप का नाम है कुबेरा फैंटेसी। जैसा नाम कुबेरा है ना, वैसे आप लोग के लिए कुबेर का खजाना साबित हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे आपको क्या ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको ना जो नॉर्मल फैंटेसी होती है, क्लासिक फैंटेसी, इसके अलावा आपको यहाँ पे जो डुओ और क्विंटो का फीचर मिलता है, इसके थ्रू आप लोग यहाँ पे बहुत ही अच्छी अर्निंग कर सकते हो, ठीक है। रिसेंट विनिंग्स अगर आपको देखनी है हमारी डुओ और क्विंटो की, तो आप लोग टेलीग्राम के ऊपर जाके चेक सकते हो, ठीक है। आप लोग देखो यहाँ पे हम लोग बहुत अच्छी विनिंग्स करते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स बहुत ईजी है डुओ और क्विंटो में विन करना। डुओ में क्या है कि आपके सामने जो पांच प्लेयर आएंगे ना सिंपली, तो पांच में से आप लोग किसी एक प्लेयर के साथ यहाँ पे जा सकते हो। जो भी प्लेयर आपको अच्छा लग रहा है कि यार आज अच्छा कर सकता है, तो आप लोग उसके साथ यहाँ पे सिंपली जा सकते हो। यहाँ पे ना ही आपको कोई टीम बनानी, ना ही कैप्टन वाइस कैप्टन आपको सेलेक्ट करने, सिर्फ एक प्लेयर आपको लेना, सिंगल प्लेयर फैंटेसी, ठीक है। और एक और कमाल की बात आपको बताता हूँ, ठीक है। जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा है कि इस लीग में ऑलरेडी किसी बंदे ने ज्वाइन कर रखा, तो यहाँ पे जाके आप लोग चेक कर सकते हो कि इस बंदे ने कौन से प्लेयर को ले रखा। जैसे लीडर बोर्ड में जाओगे तो आपको पता चल जाएगा कि जो ये बंदा है वो कौन से प्लेयर को लेके आ रखा है, यानी कि आपको पहले ही अपने अपोनेंट के बारे में पता चल जाएगा कि यार मेरा अपोनेंट जो है इस प्लेयर के साथ यहाँ पे गया है, ठीक है। इसके अलावा क्विंटो में क्या है, आपके सामने जो अगेन पांच प्लेयर आ रहे हैं ना, इनमें आप लोग प्लेयरों के स्टॉक ले सकते हो। आपको लग रहा है कि आज ये प्लेयर अच्छा करेगा, जैसे वार्नर अच्छा करेगा तो वार्नर के स्टॉक ले सकते हो। आपको लग रहा है कि मैक्सवेल यहाँ पे अच्छा करेगा तो मैक्सवेल के आप लोग स्टॉक ले सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे प्लेयरों के स्टॉक बाई कर सकते हो। मिनिमम आप लोग किसी प्लेयर का एक स्टॉक और मैक्सिमम आप लोग किसी प्लेयर के सौ तक यहाँ पे स्टॉक ले सकते हो, ठीक है। ऐसा नहीं कि एक ही प्लेयर के स्टॉक ले सकते हो, मल्टीपल प्लेयरों के आप लोग स्टॉक ले सकते हो, ठीक है। और स्टॉक फैंटेसी का यही एक फंडा है कि आपको एक ही प्लेयर का स्टॉक नहीं लेना, आपको दो तीन प्लेयरों के कम से कम स्टॉक लेके चलने, क्योंकि इससे अच्छे खासे प्रॉफिट होने के यहाँ पे रेगुलर चांस रहते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स ट्राई जरूर से करना है इस ऐप के ये दो फीचर काफी कमाल के फीचर है। ऐप का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स टॉप के कमेंट वहां से मिल जाएगा, तो वहां से जाके आप लोग इस ऐप को डाउनलोड करोगे तो आपको टोटल एक सौ बीस रुपए यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। जो बीस रुपए रहेंगे ना वो रियल कैश है, हंड्रेड परसेंट आप लोग उनको यहाँ पे यूज कर सकते हो।
यानी कि यहाँ पे आके आप लोग आज के दिन में फ्री ऑफ कॉस्ट खेल सकते हो, आपको अपने जेब से पैसे देने की जरूरत भी नहीं है। जो बीस रुपये आपको मिलेंगे वो हंड्रेड परसेंट यूज कर सकते हो, कहीं भी, भी किसी भी लीग में आप लोग लगा सकते हो, ठीक है। बाकी जो सौ रुपये आपको मिलेंगे बोनस के तौर पर मिलेंगे, और बोनस ना इससे बेटर एप्लीकेशन आपको नहीं मिलेगी यूज़ करने के लिए। हर एक लीग में आप लोग यहाँ पे देखिए आपका बोनस जो है बहुत अच्छे से यूज हो जाएगा, ठीक है। तो आपको बोनस की भी बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी, बोनस भी आपका बहुत अच्छे से यहाँ पे यूज होने वाला है, ठीक है। तो जरूर से ट्राई करना, ऐप का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और टॉप के कमेंट में मिल जाएगा, ठीक है। आप बैच की कुछ बेसिक डिटेल्स को यहाँ पे देख लेते हैं, जिसके बेस पे हम लोग यहाँ पे जो है अपनी एक बेस्ट फैंटेसी टीम बना पाए, ठीक है। सबसे पहले आपको बता दूं ये वाला जो मुकाबला है फ्रेंड्स, ये कहाँ पे खेला जाएगा, ये फ्रेंड्स खेला जाएगा कोलंबो में, ठीक है। यानी कि फ्रेंड्स ये होने वाला है, आप लोग देखोगे तो अगर आप लोग इस पिच का भी रिकॉर्ड देखो ना ढंग से, तो फ्रेंड्स चलो सबसे पहले पिच को ही हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है। तो पिच को मैं काफ़ी डीपली आपको यहाँ पे समझाऊंगा। यहाँ पे जो है टोटल अभी तक थर्टी सिक्स मैच हो चुके हैं, ठीक है। इस पिच पे अगर आप लोग देखोगे थर्टी सिक्स यहाँ पे मैच हो चुके हैं, जिसमें बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने यहाँ पे सत्रह मुकाबले और चेज करने वाली टीम ने यहाँ पे अट्ठारह मुकाबले यहाँ पे जीते हैं। यानी कि चेजिंग बहुत ज़्यादा यहाँ पे मैटर नहीं करेगी, सिर्फ एक ही मुकाबला ज़्यादा जीता है चेज करने वाली टीम ने, ठीक है। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर देखिए वन फिफ्टी सेवन है और सेकंड इनिंग का देखिए वन थर्टी एट है, यानी कि फर्स्ट इनिंग का यहाँ पे ज़्यादा स्कोर बनता है। यानी कि आप, आप लोग एक से समझ सकते हो कि यहाँ पे जो टीम बैट फर्स्ट करेगी उसको यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा एडवांटेज है, उनका स्कोर थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पे हमें दिख रहा है, ठीक है। अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे फ्रेंड्स जो और टोटल हाईएस्ट टोटल जो बना है ना फ्रेंड्स, वो यहाँ पे दो सौ पंद्रह रन बना रखे पाँच विकेट के नुकसान पे, और जो यहाँ पे लोएस्ट स्कोर बना है वो यहाँ पे सिर्फ अस्सी रन बने और इनके यहाँ पे लगभग देखो पूरे के पूरे विकेट यहाँ पे गिरे हैं, ठीक है। अगर आप लोग यहाँ पे देखें जो यहाँ पे हाईएस्ट यहाँ पर चेज किया गया वो दो सौ पंद्रह रनों का जो स्कोर है उसे चेज किया गया, और जो लोएस्ट यहाँ पे मुकाबला जो है हारा है वो यहाँ पे एक सौ पंद्रह रन पे छः विकेट के नुकसान पे हारा था, ठीक है। तो पिच बिहेवियर ओवरऑल आप लोग कह सकते हो कि एक बैलेंस सा पिच रहेगा जहाँ पे बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों को हेल्प मिलेगी। थोड़ा सा जो बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम है उससे यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा एडवांटेज है, क्योंकि यहाँ पर अगर on an average first inning का स्कोर भी देखोगे वो भी ज़्यादा है, और यहाँ पे फ्रेंड्स अगर आप लोग देखोगे जो कंडीशन है ना वो भी आपको यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा दिखेगी कि बैटिंग फर्स्ट करने वाले को यहाँ पे ज़्यादा एडवांटेज है, ठीक है। अब दोनों टीमों का जो हेड टू हेड रिकॉर्ड रहा जिसके बेस पे हमें यहाँ पे ये चीज़ क्लियर हो जाएगी कि किस टीम के यहाँ पे विन करने के चांस ज़्यादा। तो आप लोग यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स जो यहाँ पे हेड टू हेड रिकॉर्ड है ना, टोटल अभी तक दोनों टीमों के मुकाबले में बाईस मुकाबले हो चुके हैं हेड टू हेड के, जिसमें तेरह मुकाबले ऑस्ट्रेलिया ने विन किए और नौ मुकाबले यहाँ पे ओनली श्रीलंका ने विन किए, यानी कि यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया का जो पलड़ा है वो यहाँ पे भारी है थोड़ा सा, ठीक है। लेकिन फ्रेंड्स आपको एक चीज़ भी ध्यान देनी है कि जो मुकाबला है ना वो कहाँ पे होने वाला है, वो होने वाला आर प्रेमदासा कोलंबो में, यानी कि श्रीलंका के होम ग्राउंड में ये मुकाबला होने वाला। और आप लोगों ने एक चीज़ सुनी होगी कि अपने घर में तो यार कुत्ता भी शेर बनता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान देनी कि यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया हार भी सकता है, ऐसा नहीं कि यहाँ पे श्रीलंका हारेगा। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं फ्रेंड्स यहाँ पे ऐसा है कि जो श्रीलंका की टीम है ना वो यहाँ पे बेटर कर सकती है, ठीक है, क्योंकि ये अपने होम ग्राउंड में खेल रहे हैं और यहाँ पर ये बहुत सारे मैचेस खेल चुके हैं और अच्छे से इन्हें पिच के बारे में एक एक चीज़ पता है। तो यहाँ पर आप लोग मान सकते हो कि फिफ्टी फिफ्टी ये ओवरऑल ये मुकाबला रहेगा। यहाँ पे आप लोग एग्जैक्टली ये नहीं कह सकते हो कि यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया ही जीतेगा, यहाँ पे श्रीलंका भी जीत सकता है और इसके ज़्यादा चांसेस थोड़ा सा, यानी कि सिक्सटी परसेंट के अराउंड में यहाँ पे मान लो कि श्रीलंका के विन करने के चांस है, क्योंकि ये अपने होम ग्राउंड में खेल रहे हैं और यहाँ पे इन्होंने बड़ी बड़ी टीमों को हरा रखा है, ठीक है। और फोर्टी परसेंट चांस है यहाँ कि यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया विन करे, ठीक है। तो हमारी जो टीम बनेगी थोड़ी सी आज की वो थोड़ी सी अलग सी बनेगी और हम लोग श्रीलंका के फेवर में यहाँ पे जाएंगे, ठीक है।
अब फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग है उसको भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स श्रीलंका की तरफ से आपको धनुष्का गुनाथिलका और यहाँ पे पथुम निसंका आपको यहाँ पे ओपन करते दिखेंगे। एक यहाँ पे देखोगे कॉम्बिनेशन काफी अच्छा है इनका, धनुष गुनाथिलका यहाँ पे लेफ्ट हैंडेड है और यहाँ पे जो पथुम निसंका ये राइट हैंडेड है। अगर आप लोग गुनाथिलका का फ्रेंड्स यहाँ पे टी ट्वेंटी का एवरेज देखोगे ना तो इनका अट्ठारह का एवरेज है, छत्तीस बजे में छह सौ तिरपन रन है और छह विकेट भी इन्होंने निकाले। वैसे बॉलिंग ज़्यादा कराते नहीं है। पथुम निसंका की बात करूंगा तो इनका देखोगे यहाँ पे तो इनका अच्छा है यहाँ पे टी ट्वेंटी का यार एवरेज है, उनतीस का इनका एवरेज है, ठीक है। तो ये आपकी टीम में कंफर्म मेरे ख्याल से होने चाहिए। धनुष्का गुनाथिलका थोड़ा सा लास्ट के कुछ सालों से ना उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है, लेकिन उससे पहले अच्छी फॉर्म में थे, तो ये भी आप लोग ट्राई कर सकते हो क्योंकि अपने होम ग्राउंड में खेल रहे हैं। तो ओवरऑल दोनों ओपनर अच्छे हैं, लेकिन पथुम निसंका थोड़ा सा ज़्यादा बेटर है। फिर यहाँ पे चतिन असलंका, चरित असलंका, ठीक है, ये काफ़ी अच्छा बैट्समैन है, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, राइट आर्म ऑफ ब्रेक के बॉलिंग भी करा लेता है। सत्रह मैच में इसने देखो चार सौ अट्ठारह रन है, सत्ताईस का इसका एवरेज है, तो काफ़ी अच्छा बैट्समैन है। जिस दिन चल गया ना तो सामने वाली टीम की सही में लंका लगा सकता है, जैसे इसका नाम चरित असलंका है ना, वैसे ये सामने वाली टीम की लंका लगा सकता है, ठीक है। कुशाल मेंडिस आप लोग जानते हो कितने बड़े प्लेयर है। विकेट कीपर सेक्शन से आपको मिलेंगे राइट हैंडेड बैट्समैन है, इनका भी देखोगे टी ट्वेंटी में बीस का एवरेज है, तो ये भी ठीक ठाक बैट्समैन आपको मिलेंगे, ठीक है। अच्छे बैट्समैन है, ऐसा नहीं कि ठीक ठाक है, बहुत अच्छे बैट्समैन है। भानुका देखो राजपक्सा है, ये देखोगे तो राइट हैंडेड बैट्समैन है, इन्होंने देखोगे अट्ठारह मैचों में तीन सौ अट्ठारह रन है, छब्बीस का इनके भी एवरेज है। तो देखिए बैटिंग ऑर्डर ओवरऑल ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है यहाँ पे श्रीलंका का भी, ऐसा नहीं है कि बहुत ही बेकार है, बहुत अच्छे बैट्समैन इनके पास है, क्वालिटी बैट्समैन है सारे के सारे। फिर यहाँ पे इनके कैप्टन आएंगे यहाँ पर दसुन सना का, जो कि right handed batsman, right arm medium fast bowling कराते हैं। टी ट्वेंटी में अगर आप लोग देखोगे इन्होंने सिक्सटी फाइव मैच खेले, बीस के एवरेज से और अट्ठारह विकेट भी इन्होंने निकाले हैं, ठीक है। बॉलिंग बहुत कम वैसे कराते हैं, वैसे आजकल तो करा ही रहे हैं, लेकिन अभी अभी आप लोग देखोगे लास्ट के कुछ मैचों में तो इन्होंने ओवरऑल ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया बैटिंग प्लस बॉलिंग से, ठीक है। चमिका करुणारत्ने है, फिर यहाँ पे देखोगे right handed batsman, right arm fast medium bowling कराते हैं। टी ट्वेंटी में बाईस मैच खेले, एक सौ चवालीस रन है, ग्यारह विकेट इन्होंने निकाले। देखोगे बहुत अच्छा रिकॉर्ड भी नहीं निकाला, लेकिन ओवरऑल अभी अपने होम ग्राउंड पे खेले तो अच्छा कर सकते हो, ग्रैंडिंग में ट्राई कर सकते हो। फिर यहाँ पे आपको मिलेंगे दसमंता चमीरा, ये इस टीम के सबसे स्पेशलिस्ट डेथ ओवर के बॉलर है, डेथ में बहुत अच्छे विकेट निकालते हैं। अगर ये टीम पहले बॉलिंग कराती है ना श्रीलंका की टीम, तो डेफिनेटली आप लोग धनुष्का यहाँ पे दसमंता चमीरा जो है इनको आप लोग कैप्टन से ग्रैंडिंग के ऊपर दे के चलना, काफ़ी अच्छे ग्रैंडिंग के कैप्टन ये होने वाले, ठीक है। सैंतालीस मैचों में सैंतालीस विकेट है, बेस्ट जो इनका रहा देखो सत्रह रन के देखे इन्होंने चार विकेट निकाले, तो कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट है। फिर आएंगे इस टीम के सबसे मेन ऑलराउंडर जिनको आप लोग आज के मैच में कैप्टनसी दे सकते हो, वेनिंदु हसरंगा, ठीक है। टी ट्वेंटी के इन्होंने थर्टी फाइव मैच खेले, फिफ्टी सेवन विकेट है और तीन सौ पैंतीस रन है, one of the best allrounder है दो हज़ार इक्कीस के भी। और अभी आप लोगों ने देखा था आईपीएल में भी इन्होंने बहुत ही अच्छा, मतलब क्या कहूँ यार इनके बारे में, आप लोग जानते हो आईपीएल में आप लोगों ने रिसेंटली देखा ही है। तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए one of the best pick होने वाले इस मैच के लिए। देखते हैं इनका बैटिंग ऑर्डर कहाँ पे बहुत नीचे, अगर बैटिंग ऑर्डर रहेगा तो बैटिंग से उतना ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करना, लेकिन यार बॉलिंग से इन्होंने बड़े बड़े जो बैट्समैन है उनको धराशायी किया है, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे मिलेंगे इस टीम के सबसे मिस्ट्री स्पिनर महेश तिस्काना, जो कि अपने राइट आर्म ऑफ ब्रेक से यहाँ पे बहुत ही अच्छे विकेट निकालते हैं। इन्होंने पंद्रह मैचों में चौदह विकेट निकाले, बेस्ट जो इनका रहा आप लोग यहाँ पे देखिए सत्रह रन देके इन्होंने तीन विकेट निकाले, ठीक है। तो ये भी एक ग्रैंड लीग के बहुत अच्छे यहाँ पे कैप्टन हो सकते हैं आज के लिए। फिर आपको आपको मिलेंगे कसुन राजिता, ये भी अच्छे bowler, right arm medium fast इन्होंने बॉलिंग कराई, दस मैचों में दस विकेट है, बेस्ट जो इनका रहा ट्वेंटी नाइन रन के तीन विकेट इन्होंने निकाले हैं, ठीक है। तो बहुत ही अच्छे यहाँ पे देखोगे आप लोग तो ओवरऑल इनके बॉलिंग कॉम्बिनेशन है। अब आप लोग श्रीलंका की पूरी टीम देख चुके हैं, बहुत अच्छे अच्छे इनके पास प्लेयर अवेलेबल है।
पॉसिबल स्टार्टिंग ओवर जो डालेंगे दुष्मंता चमीरा हो गए, महेश तीक्षणा हो गया और यहाँ पे कुसुम राजिता है, ठीक। डेथ में जो ओवर कराएंगे वैसे तो दुष्मंता चमीरा इनके सबसे बेस्ट डेथ स्पेशलिस्ट बॉलर है, लेकिन कभी कभी यहाँ पे आपको कुसुम राजिता और यहाँ पे चमिका करुणारत्ने है, ये भी आपको यहाँ पे डेथ में ओवर कराते हुए दिख सकते हैं, ठीक है। अब बात करेंगे हम लोग यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की, तो ऑस्ट्रेलिया की तरफ से एरोन फिंच आपको ओपनिंग करते दिखेंगे। आप लोग देखोगे राइट हैंडेड या बैट्समैन है, 89 मैचों में इन्होंने देखोगे 34 के एवरेज से यहाँ पे सत्ताईस सौ इकतालीस रन बनाए, यानी कि 34 का इनका एवरेज है। लेकिन लास्ट के कुछ सालों से अगर आप लोग देखोगे तो फिंच उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है, इनके ऊपर आप लोग ट्रस्ट नहीं कर सकते हो, टीम में ले सकते हो लेकिन कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी इनको नहीं दे सकते आप लोग। क्यों नहीं दे सकते हो? क्योंकि ये हिट एंड मिस थोड़ा सा अब हो चुके हैं, ठीक है। ये दस में से फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन ही मैच में चलते हैं, तो दो या तीन मैच में अगर आप लोग इन पर फोकस करते हो तो दस में से सोचो आप लोग दो या तीन ही मैच में जीतोगे, ठीक है। तो इन पर फोकस करने की ज़्यादा जरूरत नहीं है, इनको सिर्फ आपको टीम में पिक करना है, नॉट कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी, सिर्फ एज ए प्लेयर पिक करना है। डेविड वार्नर ये काफ़ी अच्छे प्लेयर है, काफ़ी ज़्यादा कंसिस्टेंट है, आप लोगों ने आईपीएल में भी देखा है, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है और आप लोग देखोगे थर्टी क्या है टी ट्वेंटी में इन्होंने थर्टी एटी एट मैच खेले, बत्तीस का इनका एवरेज है, तो ये अच्छे खासे प्लेयर है, इनको आप लोग ले सकते हो, ये इनको आप लोग कैप्टनसी भी देख के चल सकते हो, ठीक है। मिचेल मार्श की बात करूंगा तो देखोगे यहाँ पे right handed batsman, right arm medium fast bowling करा देते हैं। टी ट्वेंटी में थर्टी सिक्स मैच खेले हैं और एवरेज इनका थर्टी वन का रहा है, आठ सौ पचासी रन बनाए हैं और पंद्रह विकेट भी इन्होंने निकाले हैं, ठीक है। तो ठीक ठाक प्लेयर है मिचेल मार्श, तो इनको आप लोग ले सकते हो और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी देख के चल सकते हो। फिर इस टीम के one of the best allrounder Glenn Maxwell की बात करेंगे, राइट हैंडेड बैट्समैन है, ऑफ ब्रेक बॉलिंग कराते हैं। टी ट्वेंटी में एटी फोर मैच खेले हैं, तीस का इनका एवरेज रहा है, थर्टी फोर इन्होंने विकेट भी निकाले हैं, ठीक है। तो बॉलिंग का इनका कंफर्म नहीं रहता कि कितने ओवर कराएंगे और कितने ओवर नहीं कराएंगे, अभी तो कैप्टन भी नहीं है तो हो सकता है इनको बॉलिंग ना मिले, लेकिन बैटिंग से आप लोग इनसे एक अच्छी खासी इनिंग भी एक्सपेक्ट कर सकते हो। जिस दिन ग्लेन मैक्सवेल चल गए तो हर पिच पे वो बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। स्टीवन स्मिथ फिर आपको मिलेंगे, जो कि फ्रेंड्स आपको पता है इस टीम के सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस यहाँ पे प्लेयर है, राइट हैंडेड बैट्समैन है, लेग ब्रेक गुगली बॉलिंग करा लेते हैं, बॉलिंग से तो क्या ही कहना, बॉलिंग तो कराएंगे नहीं, लेकिन देखोगे यहाँ पे टी ट्वेंटी में इन्होंने यहाँ पे फिफ्टी एट फिफ्टी फोर मैच खेले, छब्बीस का इनका एवरेज रहा, ठीक है। तो मिडिल ऑर्डर में काफी अच्छी बैटिंग कर लेते हैं, इनको अगर आप लोग लेना चाहो तो ले सकते हो, लेकिन ग्रैंड लीग के ऊपर आपको स्टीवन स्मिथ को ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि अभी करंटली क्रिकेट के उतने ज़्यादा टच में भी नहीं है। मार्कस स्टोइनिस की बात करूंगा, ये बंदा ऐसा है जो गेम चेंजर आप लोग कह सकते हो, राइट हैंडेड बैट्समैन है और right arm medium fast bowling करा लेता है। आप लोग देखिए इसने टी ट्वेंटी में फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो काफ़ी अच्छे रन बनाए, अट्ठाईस का इसका एवरेज रहा है, ठीक है। और यहाँ पे देखोगे तो ग्यारह विकेट भी इसके नाम है, तो कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा मार्कस स्टोइनिस। कभी भी टीम इनसे बॉलिंग करा लेती है जब भी टीम को लगता है कि यार यहाँ पे बहुत टफ हो रहा है, ठीक है, विकेट वगैरह निकालना, तो स्टोइनिस आपको बॉलिंग करते हुए भी दिख सकते हैं। मैथ्यू वेड की बात करूंगा, विकेट कीपर बैट्समैन है, बहुत नीचे आएंगे तो आपको लेने की जरूरत नहीं है, अगर थोड़ा सा ऊपर आ रहे तो आप लोग ले सकते हो, ठीक है। लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है और टी ट्वेंटी में अगर आप लोग देखोगे उन्होंने साठ मैच खेले, साठ मैच में इक्कीस का इनका एवरेज रहा है और जिस दिन ये चलते हैं तो आपको पता है कितनी अच्छी बैटिंग कर लेते हैं, ठीक है। एस्टन आर्गर की बात करूंगा, वैसे मैथ्यू वेड की बात करूंगा तो आईपीएल में भी कुछ खास इन्होंने नहीं किया था इस साल, तो अगर आप लोग चाहो तो यहाँ पे इनको थोड़ा सा ड्रॉप भी करके चल सकते हो। एस्टन आगर की बात करूंगा, left hand left handed batsman है, Right arm off break bowling कराते हैं। टी ट्वेंटी के फोर्टी थ्री मैच करें, फोर्टी सिक्स विकेट है, दो सौ सत्तर सतहत्तर रन भी है, तो एक कह सकते हैं कि एवरेज से ऑलराउंडर आप लोग के लिए यहाँ पे हो जाएंगे, ठीक है। मिचेल मार्च मिचेल स्टार्क की बात करूंगा, इनकी जो आप लोगों ने बॉलिंग देखी हुई यॉर्कर स्पेशलिस्ट है, ठीक है। Left arm ortho left arm fast bowling कराते हैं। टी ट्वेंटी के पचास मैच के लिए साठ विकेट निकाले, बेस्ट जो इनका रहा तीन विकेट दे के तीन विकेट निकाल के ग्यारह रन इन्होंने दिए हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं मिचेल स्टार्क आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए भी अच्छे खासे कैप्टन हो सकते हैं। स्मॉल लीग में भी आप लोग इन्हें एज ए कैप्टन ट्राई कर सकते हो, ठीक है। अच्छे बॉलर है और इस टीम के सबसे अच्छे बॉलर आप लोग कह सकते हो। फिर यहाँ पे केन रिचर्डसन की बात करूंगा तो फ्रेंड्स ये भी आपको यहाँ पे देखोगे right arm fast medium bowling कराते दिखेंगे। इन्होंने तीस मैचों में सैंतीस विकेट निकाले, बेस्ट जो इनका रहा अठारह रन देके तीन विकेट इन्होंने निकाले। फिर यहाँ पे आएंगे इनके सबसे अच्छे बॉलर जो कि स्टार्टिंग में सबसे अच्छे रहते हैं, ठीक है, Josh Hazlewood, right arm fast medium bowling कराएंगे। सत्ताईस मैचों में चालीस विकेट निकाले, बेस्ट जो इनका रहा चार विकेट निकाल के सिर्फ बारह रन इन्होंने दिए हैं, ठीक है। हजलवुड को मैंने बेस्ट क्यों कहा स्टार्टिंग में, क्योंकि जब भी स्टार्टिंग होती है ना कोई सीरीज तो हजलवुड स्टार्टिंग की सीरीज में स्टार्टिंग के मैचों में बहुत अच्छे विकेट निकालता है, ठीक है। बाद में तो ना निकाले, लेकिन स्टार्टिंग में मैंने अक्सर देखा कि हजलवुड जो है लास्ट के दो तीन सालों से बहुत अच्छे विकेट निकालता। अब देखो इनके जो स्टार्टिंग के ओवर रहेंगे वो रहेंगे स्टार्क और हजलवुड। डेथ में जो ओवर कराएंगे वैसे तो स्टार्क ही को रहना चाहिए, वैसे इनके बाद हजलवुड भी है और केन रिचर्डसन, ये भी आपको यहाँ पे डेथ में ओवर कराते हुए दिख सकते हैं, ठीक है। तो ये था फ्रेंड्स दोनों टीमों का ओवरऑल यहाँ पे प्लेइंग इलेवन। अब हम लोग यहाँ पे टीम की तरफ बात करेंगे। टीम को मैं यहाँ पे बनाऊंगा और ग्रैंड लीग के लिए मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि कौन कौन से प्लेयर है, किनको आपको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देना, और हम लोग यहाँ पे जो है और भी यहाँ पे जो प्लेयर है उनको हम लोग यहाँ पे ग्रैंड लीग के बारे में देखने वाले हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करेंगे विकेट कीपर सेक्शन से, ठीक है। अगर विकेट कीपर सेक्शन से अगर आपको मैथ्यू वेड थोड़ा सा ऊपर बैटिंग करते दिखेंगे ना तो आप लोग मैथ्यू वेड को ले सकते हैं, अदरवाइज आपको भानुका राजपक्सा या फिर कुशाल मेंडिस के साथ ही आपको जाना है, ठीक है। अभी मैं राजपक्सा को ले रहा हूँ क्योंकि मेंडिस भी थोड़ा सा नीचे आएंगे, राजपक्सा थोड़ा सा ऊपर बैटिंग करने आएंगे और टी ट्वेंटी में राजपक्सा सबसे बेस्ट अभी फॉर्म में चल रहा है। मैथ्यू वेड जैसे मैंने कहा कि ये अभी आईपीएल में भी उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं थे, भले स्टार्ट अच्छा कर रहे थे लेकिन उसे बड़ी इनिंग में कन्वर्ट नहीं कर पा रहे थे, ठीक है। कुशाल मेंडिस इनका भी सेम ही रहता है, आपको पता बीस इक्कीस का एवरेज था इनका, मैंने आपको रिकॉर्ड दिखा चुका। अब चलेंगे हम लोग बैटिंग सेक्शन में, ठीक है। बैटिंग सेक्शन में सबसे पहले मैं यहाँ पे पथुम निसंका को लूंगा, ये सबसे अच्छा और सबसे बेस्ट बैट्समैन अभी टी ट्वेंटी के फॉर्मेट के हिसाब से देखो आप लोग श्रीलंका की तरफ से काफी अच्छी फॉर्म में चला, ठीक है। रिसेंट जितने भी मैच खेले आप लोग उठा के देख लो, बहुत अच्छे इन्होंने परफॉर्मेंस किया। इधर से डेविड वार्नर, मिचेल मार्श, इन दोनों को मैं यहाँ पे लेके चलूंगा, ठीक है। एरन फिंच को आपको लेना तो ले सकते हो आप लोग, अच्छा बैट्समैन है ये और कभी भी मतलब हिट एंड मिस है तो चल सकता है, अच्छी इनिंग खेल सकता है, तो इसको भी हम लोग यहाँ पे ले के चलेंगे। चलिए असलंका एक और अच्छा बैट्समैन अवेलेबल है, लेकिन हम लोग यहाँ पे इनको अभी नहीं लेंगे। आपका टॉस देखेंगे ये कौन से नंबर पर बैटिंग करें, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी इनका टॉप थ्री तो कवर कर ही चुके हैं। पथुम निसंका हो गए, भानुका राजपक्सा हो गई, ठीक है, तो इनको हम लोग यहाँ पे ले ही चुके हैं। अब ऑलराउंडर सेक्शन में जाएंगे, वनिंदु हसरंगा, इनको तो मैं लूंगा ही लूंगा। ग्लेन मैक्सवेल, ये दो तो कंफर्म होने ही होने चाहिए। बाकी देखते हैं यहाँ पे दसुन सनका इन ये हमारी टीम में आते हैं या नहीं आते, क्योंकि अभी इतना कंफर्म नहीं है कि इनको कितने ओवर की बॉलिंग मिलेगी, ठीक है। बैटिंग में बहुत ज़्यादा नीचे करते हैं, अब इधर से देखो, जैसे मैंने आपको कहा कि हजलवुड जो है स्टार्टिंग में बहुत अच्छे विकेट निकालते हैं, तो इनको मैं यहाँ पे लेकर चलूंगा। दसमंता चमीरा डेथ स्पेशलिस्ट है, मिस्ट्री स्पिनर श्रीलंका के जो है यहाँ पे महेश तीक्षणा, इनको लूंगा, क्योंकि आपको पता है ऑस्ट्रेलिया का जो प्लेयर है वो स्पिन के सामने फंसते ही फंसते हैं, तो मिस्ट्री स्पिनर तो होने ही चाहिए हमारी टीम में। बाकी कोई खास प्लेयर यहाँ पे दिखने तो स्टार को हम लोग ले लेंगे, ठीक है। टीम थोड़ी सी यहाँ पे आपको दिख रही होगी, थोड़ा सा मैंने श्रीलंका के फेवर में कम बनाई है, लेकिन आप लोग देखिए यहाँ पे जो तीन बैट्समैन है ना, इन तीनों में से कोई भी चल सकता है ऑस्ट्रेलिया की तरफ से, इसीलिए हमें तीनों को पिक करके चलना पड़ेगा। मिचेल मार्श भी किसी भी मैच में चल सकता है, डेविड वार्नर भी चल सकता है और एरोन फिंच भी चल सकता है। इन तीनों के ऊपर हम लोग यहाँ पर रिस्क नहीं ले सकते, क्योंकि अब एक ब्लाइंड रिस्क होगा, ठीक है। अब कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करेंगे तो कैप्टनसी के लिए सबसे बेस्ट जो बंदा रहेगा वो रहेगा वानिंदु हसरंगा, ठीक है। वाइस कैप्टनसी हम लोग यहाँ पे मैक्सवेल को दे देते हैं, जो कि सबसे बेस्ट मेरे ख्याल से होने चाहिए। बैटिंग में आप लोग बिल्कुल भी आज कैप्टनसी मत देना स्मॉल लीग में, क्योंकि अगर बैटिंग में आप लोग कैप्टनसी देते हो ना तो पिच में आप लोगों ने उतने अच्छा स्कोर बनते हुए भी देखा नहीं है, ठीक है। और अगर कोई टीम बैटिंग फर्स्ट करे तो उसकी तरफ से आप लोग फिर भी दे सकते हो, लेकिन जो चेज करे टीम उसकी तरफ से मत देना, क्योंकि बैटिंग सेकेंड जो है उतना अच्छा एवरेज स्कोर है भी नहीं इस पिच पे, ठीक है। अब आपको बॉलिंग सेक्शन में चाहो तो आप लोग कैप्टनसी दे सकते हो, तीक्षणा को दे सकते हो, दसमंता चमीरा को दे सकते हो, हजलवुड को दे सकते हो। ये तीन सबसे बेस्ट है बॉलिंग सेक्शन में जिनको आप लोग कैप्टनसी दे सकते हो। खासकर ग्रैंडिंग में तो आपको देना ही देना, स्मॉल लीग में भी आप लोग दे सकते हैं इन तीनों को, ठीक है। मिचेल स्टार्क को सिर्फ ग्रैंडिंग के ऊपर देना, क्योंकि अभी आप लोग देखोगे तो करंटली स्टार्क को एक दो ही विकेट मिलते हैं, तो ज़्यादा विकेट इनको मिलने के चांसेस कम रहेंगे, तो ग्रैंडिंग के ऊपर ही ट्राई करना। अगर ज़्यादा विकेट मिलते भी तो ग्रैंडिंग में आपके कैप्टन रहेंगे स्टार्क, तो उस कंडीशन में आपकी जो रैंक है वो ग्रैंडिंग के ऊपर अच्छी आ सकती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स टीम हमारी कुछ इस प्रकार से बन गई। आफ्टर टॉस जो फाइनल टीम मिलेगी वो आपको मैं टेलीग्राम के ऊपर अपडेट करके दे दूंगा, तो टेलीग्राम को भी आप लोग को जरूर से ज्वाइन करना, जिसका लिंक आपको वीडियो को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स टॉप के कमेंट दोनों जगह मिल जाएगा, या फिर आप लोग टेलीग्राम के ऊपर जाकर सर्च भी कर सकते हो at the rate fantasy factor, ठीक है। लिंक काम ना करे तो सर्च कर लेना at the rate fantasy factor. आपको लगभग यहाँ पे तेईस हज़ार वन हंड्रेड के समथिंग आपको यहाँ पे मेंबर्स मिलेंगे, तो यही चैनल आपको ज्वाइन करना। यहाँ पे देखोगे रिसेंट जो मैच हम लोगों ने खेला उनका रिजल्ट भी आप लोग जाके देख सकते हो, और हम लोग यहाँ पे कबड्डी भी कवर करने वाले हैं कल से, तो आप लोग कबड्डी में भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कर सकते हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में आपको इतना ही बताना था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, पहली बार चैनल तक आयो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना। मैं मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोगों को इस मैच का बहुत सारा गुड लक।